राउल गांदी की जम्मू कश्मीर में यात्रा पहुचने से पहले ही कॉंग्रेस के सत्रे नेताओं की घर बापसी हुई है। और पहुचने से पहले है। All these leaders who left us two months before took a strong decision to come back into the Idea & Morganization and to work with Rahul Ghandi and to makeцевarada-yotra in a great program in Jammu & Kashmir I would like to welcome Shithiara Chand ji, former deputy chief minister of Jammu & Kashmir पिरसवागा मुहम्मद साहिद फॉर्मर PCC प्रेसिदेंट और त्री टाइम मिनिस्टर आफ जम्मो एन कश्मीर ताकूर बेलबन सिंग फॉर्मर मले मुहम्मद भुशावूर मुझाफिर परे मुहिंदर बद्वा भुश्वन द्वाबग्रा विनोज शर्म, नरेंद्र शर्म, नरेश शर्म, अंब्रीश मगरोथा सुभाष भगत, संदोष मन्हाष, बद्रीनाद शर्म, वरुन मगोथा अनुरादा शर्म, विजयत तर्गोथा, स्रीमद चंदर प्रपाश शर्म 17 big leaders, these are all, I will request Dekjiniji to go into the details of their profile, but you can see that ex-deputative chief minister, ex-PCC president, all other XMLA's, those who went two months before from our party are coming back, this is only a beginning, not only these people, I think when Yatra is entering into Jammu and Kashmir, all people, those who are believing in Congress ideology or believing United India is the need of the hour, will join this Yatra, therefore on behalf of All India Congress Committee and on behalf of all Honorable Congress President, I am sincerely welcome all of these leaders. तारा चंद जैसे एक गरीब आदमी को गाउं के रहने वाले को टिकट दिया, मेले बना, CLP लीडर बनाया, एक पहचान दी, दूसरी दफ़ा मैं जीता तो शे साल स्पीकर, जो मैं कश्मीर असंबली का रहा, जैबी पार्टी की दीवी पैचान थी, शिर्मती मैडम सोनिय जी ने मुझे खुद बुलाके कहा था कि मैं आपको स्पीकर बना रही हूँ, और छे साल के लिए मैं डिप्टी चीप निस्ट रहा, जैबी कॉंग्रेस की देन थी, मैं सबता हूँ कि हम सब की जिंदगी में, अगर कोई सबसे बड़ा ब्लेंडर हम से हुआ, सबसे बड़ी भूल हुई, हमने जजबात में आके, किसी के दोस्ती में आके, गलत कदम उठा लिया, जिस बज़ा से, हमें और हमारी पार्टी को नुक्सान है, अगर पार्टी का नुक्सान है, तो हम सब को नुक्सान उठाना पड़ा, तो आज हम फिर वापस आए हैं, हम पार्टी के बहुत ही शुक्र कजा रहे हैं, शरी रहोजांदी जी के, जनाब खड़गे साब जो अनिबल हमारे प्रेजिदेंट हैं, उनके मिश्कूर हैं, मैडम सोनिय जी के मिश्कूर हैं, जिन्होंने हमें फिर बापस शामल होने की इजाज़त दे दी, शरी बिनो गपाल जी, मैडम जी, इनके भी हम मिश्कूर हैं, के इन्होंने साथ शामल होके, हमें फिर से पार्टी में शामल करने का मुका दी. मैं पचास साल कांगर्स में रहा हूँ, पचास साल यूद कांगर्स का प्रेजिडन रहा, कांगर्स का प्रेजिडन रहा, और चार दफ़ा मैं मिनिस्टर रहा. पूरी जिन्दगी कांगर्स में बिताईी, और मुझसे बूल हो गई, कि मैं जर्जबात में आ गया, और दो मेले के लिए, जैसे मनको पाल जी ने कहा दिया है, कि ये लिव था, मैं उनका बहुत ही अबारी हूँ, और मैं महापशी मांगता हूँ, कश्विर के लोगों को, पूरे हंदुस्तान के लोगों को, और अपनी पार्टी को, और मैं तक्रिबान ये दो मेहने मैंने नीद नहीं किये, और आइसा मुझे दबाव था, ना सिर्फ लोगों का, बलके अपने परिवार का भी, जाना महबबत है, गांधी फेमिली का और जमु कश्विर के लोगों का, और आज भी प्यार करते हैं, रियासर जमु कश्विर के लोग, गांधी फेमिली को, जिस तरह से उन्होंने, हमारे लोगों के साथ हमदर्दी और तरकी के राह पर गामदर्द किया, वो रियासर जमु कश्विर के लोगों के भी बूलने जाएगी है, जुरुत था जिस बात की, कि पूरे मुलक में, और जमु कश्विर में, जहां आजकल आतंगवाद चार रहा है, और कोई कभी नहीं आई है, पिछले आठ साल से.